मैं डॉक्टर Hari Singh Dhillon हूँ और बरेली मुरादाबाद से शिक्षक विधायक हूँ। एम एल हमारे यहाँ लेजिस्लेटिव काउंसिल है, उत्तर प्रदेश में है और स्टेट, अदर स्टेट में पूरे देश में छः जगह है ये। देखिए, ये कॉन्स्टिट्यूंसी बहुत बड़ी कॉन्स्टिट्यूंसी है और इसके अंदर आठ शिक्षक विधायक चुने जाते हैं, आठ स्नातक विधायक चुने जाते हैं। हमारे यहाँ जो एक उच्च सदन कहलाता है उत्तर प्रदेश के अंदर, उसमें सौ मेंबर्स होते हैं और अदर अदर क्षेत्र से वो चुन के आते हैं। जैसे आठ शिक्षक विधायक होंगे, आठ स्नातक के विधायक होंगे, एक बार बारह, एक बार तेरह विधानसभा से एम एल ए चुनते हैं उनको, छत्तीस निकाय से चुनाव जीत के जाते हैं। इस तरीके से लगभग सौ होते हैं। इनकी एम एल सीज की जो है ये अलग अलग कॉन्स्टिट्यूंसी होती है। देखिए, बरेली तो इसका एक नाम है, ये बरेली मुरादाबाद शिक्षक खंड है। इसमें चार जनपद बरेली मंडल के आते हैं और पांच जनपद मुरादाबाद मंडल से आते हैं। तो पूरा एक बरेली मुरादाबाद शिक्षक खंड कहलाता है पूरा क्षेत्र। इसी तरह बरेली मुरादाबाद स्नातक खंड, इसी पूरे क्षेत्र से एक स्नातक एमएलसी चुना जाता है, एक शिक्षक एमएलसी चुना जाता है। अच्छा है, बढ़िया कार्यक्रम एक इन्होंने करवाया है। मैं समझता हूँ इनको बधाई और शुभकामनाएं देना चाहता हूँ कि एक पूरे देश के जो एक संविधान से संबंधित हमारे जो विधायक बुलाए आप लोगों ने, तो एक दूसरे को पहचानेंगे, एक दूसरे के स्टेट को जानेंगे और कहाँ कहाँ क्या क्या अच्छी चीज़ें हो सकती हैं। तो अदर स्टेट के जो विधायकों से हमारी यहाँ बातचीत चल रही है, तो बहुत अच्छा लग रहा है, मैं उनको बधाई देना चाहता हूँ। देखिए, चैलेंज क्या है कि कॉन्स्टिट्यूंसी कॉन्स्टिट्यूंसी बहुत बड़ी है और शिक्षकों की कॉन्स्टिट्यूंसी है, शिक्षक वोटर है हमारा, तो ये अपने आप में बहुत चैलेंज है कि एक पढ़ा लिखा बुद्धिमान व्यक्ति जो आपका वोटर है, उसको काम करना, उसके उसको समझाना, उसको बताना, तो ये अपने आप में बड़ा चैलेंज है। लेकिन मैं समझता हूँ कि हम जिस तरीके से काम करते हैं, जिस तरीके से हमारी भागे सक्रियता के, के साथ हमारी भागीदारी क्षेत्र में रहती है, लोगों से संबंध और रिश्ते रहते हैं हमारे प्रबंधक से, शिक्षक से, तो अगर आप लगातार सक्रिय हैं अपने क्षेत्र में, आना जाना आपका है, नमस्ते प्रणाम ठीक आप गुरुजनों को कर रहे हैं, तो दिक्कतें कम आएंगी। लेकिन क्योंकि बुद्धिजीवी वोटर है और बुद्धिजीवी वोटर आप समझ सकते हैं कि उनको काम से ही मतलब है, उनको आप बहका नहीं सकते।
नहीं, पिछली बार पिछली बार जो मेरा चुनाव, मैं पहली दूसरी बार एमएलसी हूँ। पिछली बार मैं विधानसभा से चुना गया एमएलसी था, मतलब विधायकों के द्वारा चुना गया था। तो विधायकों के द्वारा जो चुनाव होता है उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, तो पार्टियाँ तय करती हैं। और मैं पार्टी ने मेरे को तय किया और मैं विधानसभा से सदस्य विधान परिषद चुना गया। लेकिन मैं स्नातक चुनाव लड़ा हूँ दो बार, बरेली मुरादाबाद स्नातक खंड से इंडिपेंडेंट लड़ा हूँ और मैं बहुत थोड़े थोड़े वोट से चुनाव हारा हूँ। पच्चीस हज़ार वोट मैंने इंडिपेंडेंट होकर ली है इसी कॉन्स्टिट्यूंसी से। मैं स्नातक है और मैं पार्टी ने मुझे मौका दिया, भारतीय जनता पार्टी ने, तो मैं भारतीय जनता पार्टी से चुनकर शिक्षक विधायक चुना गया। देखिए, आइडियल इसमें बहुत सारे लोग हो सकते हैं आपके। आप किसी को भी आइडियल अपना, ये जो एक चुनिंदा नेता है जिसको आप, जिससे आप प्रभावित होते हो, जैसा हमारे आदरणीय नरेंद्र मोदी जी हैं, आदरणीय योगी जी हैं, एक बड़ा चेहरे हैं, हिंदुस्तान देश के बड़े चेहरे हैं, उनसे हम बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। अगर आप देखो कि 2017 से पहले उत्तर प्रदेश कहाँ खड़ा था और देख सकते हो कि 2014 से पहले देश कहाँ खड़ा था, अगर दोनों में कंपेरिजन करिए तो हम कहाँ हैं आज। आज देश का सम्मान पूरी दुनिया के अंदर बढ़ा है आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में। क्यों? पहले हम कटोरा लेके रूस और अमेरिका के पीछे घूमते थे, आज पूरी दुनिया हमारे पीछे घूमती है आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के प्रताप से। और जहाँ तक आदरणीय योगी जी की बात है, मुख्यमंत्री जी की, वो तो संत सिपाही दोनों की भूमिका में है। और मैं समझता हूँ कि जो व्यवस्था उन्होंने की है, और दूसरे स्टेट पंजाब जैसा स्टेट, सिद्धू मूसेवाला की जब पहली बरसी हुई थी तो पता उनके फादर श्री ने क्या कहा था कि अगर पंजाब में भी योगी जी ऐसा मुख्यमंत्री होता तो मेरे बेटे की हत्या नहीं होती। तो ऐसी कानून व्यवस्था, ऐसा सुशासन देखने को नहीं मिलता। और जिस तरीके से कोरोना काल में हमारे दोनों नेताओं ने इस देश और प्रदेश को संभालने का काम किया, वास्तव में भूत और न भविष्य मैं समझता हूँ दोनों नेता ही ये काम कर सकते हैं। देखिए, अगर आप ये बैलेंस तो करना सबको ही पड़ता है और, और करना भी चाहिए, क्योंकि जो पॉलिटिकल एरिया जो हमारी समाज सेवा का काम है ना, इसमें दिमाग बिल्कुल दुरुस्त होना चाहिए। और एक पहिया अगर धंस जाएगा और दूसरा पहिया ठीक रहेगा, एक में हवा ज़्यादा होगी और एक में बिल्कुल नहीं होगी तो डिस्टर्ब हो जाएगी लाइफ। तो अब परिवार को भी ठीक रखना पड़ेगा, उनको भी बहुत सारी चीज़ें समझाना पड़ेगा। और पॉलिटिकल लोगों के परिवार समझते हैं इन चीज़ों को। मैं अकेला नहीं हूँ, बल्कि हिंदुस्तान में जितने भी पॉलिटिकल लोग हैं उनके परिवार जो उनके साथ रहते हैं उनको समझते हैं कि कितना परिश्रम हमें, हमारे एक जो आगे समाज में बढ़ने का काम कर रहे हैं, पॉलिटिक्स में करने का काम कर रहे हैं, उनको पता है परिवार को। तो परिवार बहुत सहयोग करते हैं सभी पॉलिटिकल। मेरा जो अपना मानना है, जैसे मेरा परिवार मेरे को सहयोग करता है, मेरा घर, मेरा परिवार, मेरे भाई, मेरे रिश्तेदार, जो भी लोग मुझसे संबंधित हैं, मेरे दोस्त, मेरे मित्र, तो समझते हैं।
देखिए, मैं 2002 में विधानसभा लड़ा हुआ और मेरा यादगार चुनाव था, मेरे सारे चुनाव यादगार हुए। और आपको ताजुब होगा कि मैं 2002 में बावन हज़ार वोट लेकर चुनाव थोड़े से वोट से हार गया था। और यादगार था, कोई कहता नहीं था मैं वो चुनाव हार जाऊंगा। पहला चुनाव था मेरा अपने जीवन का, है मतलब एम एल एज वाला। दूसरा चुनाव मेरा 2010 में हुआ इस स्नातक का, बरेली मुरादाबाद स्नातक खंड से। और एक ऐसे व्यक्ति से चुनाव था, मैं निर्दलीय चुनाव लड़ा था वो, और मेरे सामने भारतीय जनता पार्टी के एक बहुत भीम का है, बड़े महामानव लड़े लड़े नेपाल सिंह जी, जो चार बार रह चुके थे, और मैं उनसे कुछ वोटों से चुनाव रह गया। वो कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स हो गई थी, मेरे वोट ज़्यादा होने के बाद भी मैं वो चुनाव हारा। ये भी मेरा यादगार चुनाव था। तीसरा चुनाव मेरा फिर 2014 में स्नातक था, वो सांसद बन गए थे। मेरे को सारी राजनीतिक पार्टियों ने बुलाया, हमारे यहाँ चुनाव लड़ लीजिए, लेकिन मैं नहीं गया। और मैंने वो कहा कि निर्दलीय चुनाव लड़ के जाएंगे तो एक लखनऊ में बाबा होगी हमारी, क्यों, एक बड़ा कद होता है इंडिपेंडेंट चुनाव जीत के जाने में। तो लेकिन वो फिर अंडर करंट बहुत था भाजपा के अंदर, मैं निर्दलीय लड़ रहा था, तो मैं चुनाव भी 2014 में हार गया था। तो भी मेरा एक दो चुनाव पहले बहुत यादगार मेरे चुनाव थे। और दूसरा मैं ओवर कॉन्फिडेंस में चुनाव हारने का काम हुआ। चौथा चुनाव ये शिक्षक का था। आप ताजुब मानोगे कि भारतीय जनता पार्टी पहले इसको चुनाव लड़ती नहीं थी उत्तर प्रदेश के अंदर इन सीटों पर, लेकिन मैंने अनुरोध किया पार्टी के हाईकमान से कि मैं लड़ना चाहता हूँ, तो पार्टी ने पूरे प्रदेश में ही चुनाव लड़ाया। और मैं पूरे प्रदेश में ही नहीं, पूरे देश में सबसे ज़्यादा वोट से चुनाव जीतने वाला व्यक्ति हूँ, सारे पूरे देश के अंदर। और जगह भी, बिहार, कर्नाटका, महाराष्ट्र में भी चुनाव हुए थे शिक्षक के, वहाँ भी काउंसिल्स हैं। सबसे ज़्यादा वोट से मैं चुनाव जीता, क्योंकि मेरा वहाँ पहले से वहाँ उस तैयारी थी उसके। ऊपर मेरे इष्ट देव जो मुझे हमेशा प्रेरणा देते हैं, नीचे मेरे समर्थक, मेरा परिवार, मेरे इष्ट मित्र, मेरे समर्थक, जो हमेशा मेरे को ख़राब समय भी पूरी ताकत देते रहे। और मैं बहुत, मेरा जीवन आज 35 साल और मेरा राजनीतिक जीवन हो गया, मेरे को कभी उन्होंने थमने नहीं दिया, कभी रुकने नहीं दिया। मेरे को हमेशा समाज का, क्षेत्र का बहुत ही बड़ा समर्थन मेरे को मिलता रहा। देखिए, पॉलिटिकल व्यक्ति के लिए सबसे बड़ा मोमेंट होता है जब वो चुनाव जीतता है। क्यों? और जब मैं चुनाव जीता तो ऐतिहासिक चुनाव जीता, और वो मेरे क्षण मेरे लिए बहुत यादगार रहा कि तीन चुनाव हारने के बाद फिर मैं 2020 में जब चुनाव जीता शिक्षक का, ये मेरे लिए बड़ी जीत थी। एक वो यादगार है कि मुझे अचानक मेरे नेता ने मेरे को थोड़े से कहने पे ही, मेरे अनुरोध करने पे ही मेरे को एम एल बना दिया। वो भी मेरे लिए एक यादगार है। बहुत मुझे मशक्क़त नहीं करनी पड़ी, लेकिन जीवन में पैंतीस साल के राजनीतिक जीवन में संघर्ष बहुत करना पड़ा है। मेरे घर पर कोई मेरा पॉलिटिकल वारिस, मेरा पॉलिटिकल कोई सिरपरस्त नहीं थे। मेरे पिताजी गांव के मेंबर भी नहीं थे। मैं तो मेडिकल डॉक्टर था, लेकिन जब मैंने लोगों की, पॉलिटिकल लोगों के हालात और परिस्थिति देखी तो मुझे बहुत अच्छा नहीं लगा। और मैंने कहा यार ये लोग जो इस टाइप का दोहन करते हैं जनता जन, जनता जनार्दन का, तो इसमें थोड़ा सा आना चाहिए। तो मुझे अच्छा नहीं लगा, उन लोगों के लिए मैं खड़ा हुआ और आहिस्ता आहिस्ता पॉलिटिक्स में चला गया। मैं यूथ को कहना चाहता हूँ इसमें आपके कि भाई यूथ अगर इस क्षेत्र में आए तो बहुत सारी चीज़ें हैं जीवन में, बहुत सारा। एक तो बहुत जल्दी ये एक्सेप्ट ना करें कि हम बहुत सारी चीज़ें बहुत जल्दी इसमें मिल लें। इसमें जब तक ऊपर वाले की कृपा नहीं होती कुछ मिलना तो मिलता तो है नहीं, कुछ नहीं मिलता जब तक ऊपर वाले का आशीर्वाद नहीं। दूसरा ये है कि आजकल का जो यूथ है ना, उसका विजन क्लियर होना चाहिए, भ्रमित ना हो, विजन क्लियर हो और थोड़ा ऑनेस्टी हो जीवन के अंदर, ईमानदारी हो, विजन क्लियर हो और टारगेट फिक्स हो। ये अगर और थोड़ा जीवट हो उसके अंदर, मतलब जीवट होना चाहिए, हताशा नहीं होनी चाहिए। और मैं बताता हूँ, जब भी आपको लगेगा कहीं कुछ आपके आसपास का वातावरण कुछ गड़बड़ चल रहा है, आपको ख़राब चीज़ें नज़र आ रही हैं, उसके बाद ही सफलता मिलेगी। ऐसे बहुत कम हैं दुनिया के अंदर, वो गॉड गिफ्ट वाले लोग हैं जो अचानक जिनको सफलता मिल जाती है। लेकिन सामान्य परिवार के बच्चों को किसी भी क्षेत्र के अंदर अगर सफलता प्राप्त करनी है तो थोड़ा सा इंतजार करना पड़ेगा। उसको लगेगा कि अब मैं असफल हो रहा हूँ, मैं असफल हो रहा हूँ, लेकिन अंतोगत्वा वो एक बड़ा व्यक्ति बनता है। आप सीनियरी उठा के देख लीजिए दुनिया के, आइंस्टीन देख लो, न्यूटन देख लो, ए पी जे अब्दुल कलाम साहब को देख लो, क्यों मदन मोहन मालवीय जी को देख लो, विवेकानंद जी को देख लो, क्यों वो बहुत बड़ों के बड़े घरों के बच्चे नहीं थे, वो बहुत छोटे परिवार के। हैं? इब्राहिम लिंकन को देख लो, मोदी जी को देख लो, योगी जी को देख लो, कहाँ से थे ये? सामान्य परिवारों के बच्चे निकल कर गए। लेकिन क्या था? दृढ़ इच्छा शक्ति की। आज मैं युवाओं को आह्वान करना चाहूँगा कि दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ आगे बढ़ोगे, निश्चित थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन सफलता आपसे दूर नहीं। कोई किसी का इंटरेस्ट इसमें है इस तरफ तो उनको आना चाहिए। ये देश युवाओं का है। पता है सबसे ज़्यादा दुनिया में हिंदुस्तान में युवा बसता है, पैंसठ परसेंट युवाओं का देश है, और न्यूजीलैंड बुढ़ों का देश है। क्यों? ए जी अब्दुल कलाम ने कहा था कि युवा के रूप में हमारे पास इतनी संपदा है, इस संपदा को अगर ठीक तरीके से हम संग्रहित कर लें तो हिंदुस्तान एक दिन दुनिया की महाशक्ति बन जाएगा। तो मैं युवाओं को आह्वान कहता हूँ, ये आपका देश है, ये युवाओं का देश है हिंदुस्तान। यहाँ पैंसठ परसेंट, साठ परसेंट प्लस है, पैंसठ परसेंट के आसपास युवा बसता है। आपको आगे आना चाहिए, हर क्षेत्र में आगे आना चाहिए अपने देश का नाम रोशन करने के लिए। जैसे हमारे नेता आदरणीय मोदी जी, नरेंद्र जी मोदी, नरेंद्र मोदी जी हैं, जिससे नेता आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी हैं, जिस दिशा में इसे ले जा रहे हैं उस दिशा को और गति देने के लिए मैं सभी युवाओं से आह्वान करता हूँ कि इसमें सहयोग करें अपना, चाहे वो पॉलिटिक्स में आकर सहयोग करें, चाहे वो दूसरे क्षेत्रों में आकर सहयोग करें। जो निगेटिविटी दूसरे लोग फैलाने का काम करते हैं उसको युवाओं को कंडम करना चाहिए। कितना सम्मान हमारे देश का आज है, क्यों हमें कितनी खुशी होती है जब जापान का राष्ट्रीय अध्यक्ष हमारे देश के प्रधानमंत्री जी के पैर छूता है। हमें कितनी खुशी होती है जब हम जर्मन, अमेरिका, इंग्लैंड और बहुत सारे बड़े-बड़े देशों की बात ना मानते हुए हम रूस से तेल लेते हैं मना करने के बाद। आज चाहे ताइवान और चीन का झगड़ा हो, यूक्रेन या रूस का झगड़ा हो, अमेरिका या रूस का झगड़ा हो, लेकिन हिंदुस्तान के नरेंद्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सब जगह बुलाया जाता है। क्यों? कि हमारी पंचायत कर लो। पहले दुनिया हमारी पंचायत करती थी, अब हमारे देश के प्रधानमंत्री को पंचायत करने के लिए सारा विश्व बुलाता है। तो इससे बड़ा गौरवमय दिन हमारे लिए क्या हो सकता है? मैं ऐसा चाहता हूँ कि युवाओं के प्रेरणा स्रोत आदरणीय नरेंद्र जी, नरेंद्र मोदी जी हैं, उनसे आप प्रेरणा लीजिए। आदरणीय योगी जी हैं, उनसे आप प्रेरणा लीजिए और आगे बढ़िए दृढ़ इच्छा शक्ति के साथ। भविष्य आपका इंतजार कर रहा है। Thank you.